Hello friends, welcome wireless IQ classes में। दोस्तों, आपको थंबनेल से पता हो गया होगा कि मैं आपको मिनित्या पब्लिकेशन बुक पूरी सॉल्व करा रहा हूँ। और दोस्तों, मैंने आपका टॉपिक क्लासिफिकेशन स्टार्ट किया है, जिसे हिंदी में वर्गीकृत कहते हैं। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, हमेशा एग्जाम में आपके दो से तीन नंबर दिलाएगा। आपके चाहे एसएससी का एग्ज़ाम हो, रेलवे का एग्ज़ाम हो, आदि पुलिस, कोई भी राज्य की पुलिस हो, हमेशा दोस्तों दो से तीन नंबर आपको इसमें देखने को मिलेंगे। इसका मैंने पार्ट वन अपलोड कर दिया था, आज ये आपका पार्ट टू है। अगर आपको जीके की ट्रिक वाइज और टॉपिक वाइज भी वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे चले जाइए, वहाँ पे आपको सारी मिल जाएंगी। और लेटेस्ट अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिलती जाए। और इसकी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है मिनित्या पब्लिकेशन, बहुत ही महत्वपूर्ण बुक है दोस्तों, हमेशा पूछे जाने वाली एग्ज़ाम में। इसमें 22 वर्षों के previous year paper और न्यू भी क्वेश्चन इसमें दिए हुए हैं। तो ये क्वेश्चन previous year के भी हैं और इसमें न्यू भी ऐड हुए हैं। तो आप मेरे साथ लग जाइए, मैं आपको सारी बुक सॉल्व कराऊंगा। इसकी प्लेलिस्ट बनी है, आप जाके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर स्टार्ट करते हैं। फिर उसका पार्ट वन हो गया था, सत्रह क्वेश्चन मैंने बता दिए थे। आज आपका अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है। बोला है कि सबसे अलग बताइए। पहला अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, बताना है सबसे अलग बताइए आप। पहला है झोपड़ी, घर, दफ्तर और बंगला। तीन सेकंड टाइम मिलता है आपको। इसका जो राइट आंसर होगा दफ्तर। क्यों दोस्तों? दफ्तर में आप लोग काम करते हैं, जो झोपड़ी, घर और बंगला, इसमें आप लोग रहते हैं, इसलिए अलग क्या हो जाएगा? दफ्तर। फिर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, हरियाणा, बिहार, सिक्किम और भूटान। तीन सेकंड मिलते हैं आपको, बताइएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भूटान। क्यों? ये आपके भारत के राज्य हैं और भूटान क्या है? एक आपका अलग पड़ोसी देश है, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? भूटान। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर, पाउंड, रुपया, सिक्का, रूबल। बताइएगा आप लोग राइट आंसर इसका। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सिक्का। क्यों? ये आपकी करेंसी है, पाउंड, रुपया और रूबल। सिक्का आपकी करेंसी नहीं, ये अपने मातृभाषा में बोले जाते हैं सिक्का, जो कॉइन्स होते हैं उनको सिक्का बोला जाता है। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, हैदराबाद, मैसूर, पटना, लखनऊ। बताइएगा इसका राइट आंसर दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मैसूर। क्यों?
आपको पता होगा हैदराबाद एक राजधानी है आंध्र प्रदेश की, पटना बिहार की राजधानी है, लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है, मैसूर आपकी राजधानी ना है, वो आपका एक शहर है। आप लोग कमेंट बताइएगा मैसूर भारत के किस राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है बाईस नंबर, कलाकार, चित्रकार, लेखक और कुम्हार। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। इसका राइट आंसर बताइएगा आप लोग। इसका राइट आंसर होगा कलाकार। क्या होगा? कलाकार। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसमें बहुत कंफ्यूज होंगे बहुत लोग, इसमें कुम्हार लगा देंगे तो कुम्हार को नहीं लगाना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कलाकार। मैं आपको बता दूं ये सभी कलाकार के अंतर्गत ही आते हैं। चित्रकार जो होता है, जो पेंटिंग करता है, वो भी कलाकार होता है। जो लेखक होता है वो भी कलाकार होता है। कुम्हार जो बर्तन बनाता है वो भी एक कलाकार ही होता है। तो ये सबके अंतर्गत आ गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं तेईस नंबर, मछली, सांप, मगरमच्छ और घड़ियाल। इसका राइट आंसर बताइएगा आप लोग। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मछली। क्यों? मछली केवल जल में रह सकती है, बाकी जो है वो दोनों स्थान पर रह सकते हैं। सांप भी दोनों स्थान पर रह सकता है, मगरमच्छ भी दोनों स्थान पर रह सकता है और घड़ियाल भी दोनों स्थान पर रह सकता है। इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मछली। अगला क्वेश्चन है आँख, कान, जीभ और बोलना। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बोलना। क्यों? ये सब शरीर के अंग होते हैं। आँख, कान, जीभ और बोलना ये आपकी एक प्रतिक्रिया है जो आप लोग बोलते हैं, जैसे अभी मैं बोल रहा हूँ। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और चैनल के साथ आज ही जुड़ जाइएगा। मैं आपको बहुत सी जीएस की ट्रिक वाइज वीडियो भी प्रोवाइड किया हूँ, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। और इसमें मैंने ये मिनित्या की स्टार्ट की है और मैंने मैथ की बुक एच डी यादव भी स्टार्ट किया था, आप जाके वो भी देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। अगला क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, रेखा, त्रिभुज, वृत्त और बिंदु। इसका राइट आंसर क्या होगा बताइएगा आप लोग। इसका राइट आंसर होगा बिंदु। क्यों दोस्तों? देखिए रेखा क्या होती है, ये ऐसे, फिर क्या है त्रिभुज। त्रिभुज कैसे बनता है? जो तीन बंद आकृति भुजाओं को क्या कहते हैं? त्रिभुज। फिर अगला क्या है? वृत्त।
दोस्तों आपको इसमें दिख रहा होगा, देखिए मैं अगर बिंदु करके ऐसे ऐसे बना दूं, देखिए एक लाइन बन गई। त्रिभुज भी दोस्तों एक बिंदु करके ऐसे ऐसे बना सकते हैं। गोला भी आप एक बिंदु रख रख के बना सकते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? बिंदु। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बिंदु से आप ये तीनों मिलकर बना सकते हैं, ये सब बिंदु से मिलकर ही बने हुए हैं, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? बिंदु। अगला क्वेश्चन देखिएगा, छब्बीस नंबर, बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है दोस्तों। छब्बीस नंबर, पेड़, तना, फूल और पत्ती। राइट आंसर बताइएगा इसका आप लोग। इसका राइट आंसर हो जाएगा पेड़। क्यों दोस्तों? ये सब पेड़ के भाग हैं। तना भी पेड़ का भाग है, फूल भी पेड़ का भाग है और पत्ती भी पेड़ का भाग है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेड़। अच्छा क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था ये भी। अगला है सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, झाड़ी, पौधा, पत्ती और लता। बताइएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट दोस्तों, मोस्ट इम्पॉर्टेंट दोस्तों आपका ये जीडी में पूछा गया था क्वेश्चन 2019 का। मैंने जीडी के प्रीवियस ईयर जीएस भी कराया है, आप जाके मेरे प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, बताइएगा आप लोग इसका राइट आंसर। पाँच सेकंड का समय देता हूँ। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? पत्ती। अब आप लोग कहेंगे इसका आंसर पत्ती कैसे हो गया? दोस्तों अन्य सभी पौधे के प्रकार हैं, जबकि पत्ती पौधे का एक भाग होता है। पत्ती पौधे का एक भाग होता है और ये सब क्या हैं? ये सब अलग-अलग हैं। ये सब पौधे के प्रकार हैं। पौधा भी अलग होता है, झाड़ी भी पौधा का प्रकार होता है, लता भी पौधे का प्रकार होता है, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? पत्ती। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, कलकत्ता, चेन्नई, जयपुर और मुंबई। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जयपुर। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? जयपुर। क्यों? ये सब दोस्तों महानगर हैं। क्या महानगर है? कलकत्ता, चेन्नई और मुंबई। एक लॉजिक तो ये हो गया, ये सब महानगर हैं। नहीं तो आप ऐसे, एक लॉजिक दूसरा भी है, कलकत्ता आपका पश्चिम बंगाल में है, ये आपका एक समुद्र के किनारे वाला राज्य है। चेन्नई तमिलनाडु में है, ये भी समुद्र के किनारे वाला एक राज्य है। मुंबई महाराष्ट्र में है, ये भी आपका एक समुद्र वाली समुद्री राज्य है जो समुद्र सीमा बनाता है। जयपुर आपका कहाँ है? राजस्थान में। दोस्तों राजस्थान में कोई भी समुद्र सीजा समुद्री सीमा साझा नहीं करता है, इसलिए इसका आंसर जयपुर होगा।
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं फिर अगले नेक्स्ट वीडियो में। आज का एक होमवर्क आप लोग लिख लीजिएगा। होमवर्क में आप मुझे बताइएगा, लास्ट क्वेश्चन राजस्थान से ख़त्म किया है, राजस्थान में लोकसभा की सीट कितनी है? इस टाइम लोकसभा की हर एक पेपर में पूछ रहा है, तो आप लोग बताइएगा लोकसभा और राज्यसभा, ये दो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ओके, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.